ये है हमारा पोको का X6 Pro और इसका एक लेटेस्ट Update आया था 1.0.5 जिसे मैंने यूज कर लिया है, आपको वीडियो भी दे दिया है। बट आज बात करने वाले हैं बैटरी के मामले में कि ये कैसा परफॉर्म करता है। मैंने behind the scene offline charge कर लिया है, ऑफलाइन मतलब ऑफ करके, ठीक है, उल्टा पुल्टा कई बार बोल देता हूँ। लेकिन अब यहाँ पे बात करने वाला है कि स्क्रीन ऑन में ये कितना टाइम लेता है फुल चार्ज होने में और बूस्ट चार्जिंग मोड भी ऑन करेंगे। तो चलिए तैयार करते हैं सेटअप को और स्टार्ट करते हैं चार्जिंग टेस्ट। और ये कंप्लीट डेड होया हुआ है क्योंकि यहाँ पे जीरो परसेंट भी बैटरी नहीं बची हुई है। तो वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना। यहाँ पे मैंने कनेक्शन दे दिया है, बस पावर ऑन करने की ज़रूरत है और चार्जिंग शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पे जस्ट मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और इसे जो मैं कर दूँगा स्टार्ट। तो यहाँ पे कुछ ही देर में आपको परसेंटेज नज़र आएगा जो कि मे बी जीरो परसेंट का होगा क्योंकि कंप्लीट ऑफ हुआ है। तो पोको का लोगो फ़िलहाल आ चुका है, देखते हैं कितना परसेंट यहाँ पे ये जो शो करता है। तो ये यहाँ पे हमारा अब I think आने वाला है वन परसेंट, ठीक है। तो वन परसेंट यहाँ पे शो कर रहा है। तो जैसे ये दस परसेंट से ग्यारह परसेंट होगा, ग्रीन होगा, मैं इसे ऑन कर दूंगा, उसके बाद ऑन करके चार्ज करेंगे। और जैसे डेली लाइफ में अपने फ़ोन को चार्ज करते हैं सेम वही यहाँ पे टेस्ट करने वाला हूँ, क्योंकि मैंने बिहाइंड the scene of करके भी चार्ज कर लिया है जीरो से हंड्रेड परसेंट, जो कि मैं आपको टाइम दिखाऊंगा कि दोनों में कितना डिफरेंट आता है, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे भाई फ़ोन हमारा चार्ज हो चुका है, फिफ्टीन करीब ट्वेल्व हो चुका है तीन मिनट के अंदर। अब मैं इसे ऑन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे अब हम इसे करेंगे अनलॉक, और यहाँ पे जो मैं फ़ॉन्ट यूज कर रहा हूँ इसके बारे में मैंने आपको रिव्यू वाले वीडियो में बता दिया था, और इस Update का फुल रिव्यू भी आपको जल्दी मिलेगा जो कि 1.0.5 वाला हमारा है जो Update है, ठीक है। तो अभी फिलहाल हम आते हैं बैटरी सेशन के ऊपर। तो हमारा जो बैटरी है किधर गया, ये रहा, ओके। तो यहाँ पे थर्टीन परसेंट अभी जो शो कर रहा है, और यहाँ पे जो एडिशनल फीचर्स के अंदर हमें मिल जाता है बूस्ट चार्जिंग मोड, जिसे मैंने यहाँ पे ऑन कर दिया है। तो यहाँ पे भाई पंद्रह मिनट हो चुका है कंप्लीट, और देखते हैं पंद्रह मिनट में इसने जो कितना चार्ज किया है फ़ोन को। यहाँ पे 43% जो चार्ज हो चुका है, जो कि देखने में काफ़ी सही लग रहा है। बट देखते हैं कि आगे चल के और ये कितना टाइम है जो हमारा लेता है चार्ज होने में। तो यहाँ पे भाई 30 मिनट कंप्लीट हो चुका है और हमारा बैटरी कितना चार्ज हुआ है वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे हम देखेंगे हमारे बैटरी को, तो ये हो गया है सेवेंटी एट परसेंट, जो कि काफ़ी अच्छा खासा टाइम चल रहा है। बट अगर हम इसे पिछले वाले Update से कंपेयर करें तो क्या सेम देखने को मिलता है या नहीं, तो वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये है हमारा पिछले टाइम का, जहाँ पे आप देखोगे जो पंद्रह मिनट पे हमें देखने को मिला था forty seven percent complete charging, but इस बार जो हमें Update के टाइम में देखने को मिला था वो है हमारा ऑनलाइन फोर्टी थ्री। तो ये थोड़ा सा गैप हमें देखने को मिला। थोड़ा सा आगे चलते हैं थर्टी मिनट पे, जैसा कि अभी यहाँ पे यहाँ पे था हमारा 78, तो यहाँ पे कितना होता है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे था हमारा 83, यानी पिछले वाले Update से अगर कंपेयर करते हैं तो थोड़ा सा स्लो टाइम यहाँ पे लग रहा है चार्ज होने में, लेकिन देखते हैं पूरा होते होते ये टाइम को मैच कर पाता है या फिर नहीं, वो भी चीज़ मैं आपको यहाँ पे साइड बाई साइड दिखाते चलूँगा। तो अभी तो स्टिल टाइमिंग थोड़ा सा पीछे हमारा चल रहा है, जबकि मैंने यहाँ पे बूस्ट चार्जिंग मोड को ऑन भी कर रखा है। तो भाई हमारा फ़ोन कंप्लीट यहाँ पे चार्ज हो चुका है और इसमें जो टोटल टाइम लगा है वो है फोर्टी सिक्स फिफ्टी सेवन मिनट, यानी फोर्टी सिक्स फिफ्टी सेवन सेकेंड, तो वही फोर्टी सेवन के आसपास आप मानो।
और यहाँ पे जो टाइमिंग है वो तो आपको सही देखने को मिल रहा है, बट इसे अगर आप कंपेयर करते हो पिछले वाले चार्जिंग टाइम से तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है 100 मिनट चार्ज ओनली ऑन 44 मिनट में, जबकि ये 44 मिनट में हमारा जो 98% ही हुआ है। और इस बार जो 99 से 100 का टाइमिंग है उसमें करीब दो मिनट का इसने गैप लिया है, जबकि जो 1.0.1 का Update था उसमें जो इसने 99 और 100 काफ़ी जल्दी कर दिया था। करीब करीब यहाँ पे जो दो से तीन मिनट का एक्स्ट्रा टाइम इसने जो लिया है कंप्लीट चार्ज होने में। और मैंने आपको कई बार बताया है कि जब बैटरी चार्जिंग में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग रहा है, यानी आपका जो यहाँ पे बैटरी Backup थोड़ा सा इंप्रूव होने वाला है या फिर परफॉर्मेंस थोड़ा सा डाउन हुआ है, तो आपको बैटरी में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे सिर्फ दो से तीन मिनट का ही फ़र्क पड़ा है जो कि चार्जिंग टाइम में है। और यहाँ पे मैंने एडिशनल बूस्ट चार्जिंग वाला जो ऑन कर रखा है, जो कि पिछले वाले चार्जिंग टेस्ट में मैंने इसका जिक्र ही नहीं किया था क्योंकि मैंने ऑन ही नहीं किया था। फिर भी यहाँ पे ऑन और ऑफ में कोई खास फ़र्क नहीं पड़ा। बट ये था हमारा ऑन और रियल लाइफ चार्जिंग टेस्ट। लेकिन इसके बाद हम बात करते हैं कि जब मैं फ़ोन को ऑफ कर रखा था और उस कंडीशन में चार्ज करता हूँ तो क्या टाइम लगा था। तो ये है हमारा टाइमिंग जो कि 43 और 20 सेकेंड का। तो यहाँ पे करीब करीब थ्री मिनट का एक्स्ट्रा टाइम लगा है फ़ोन के ऑन कंडीशन में, और ऑन कंडीशन के अलावा ऑफ कंडीशन में तीन मिनट कम। तो कोई खास बिग डिफरेंस नहीं आता है, चाहे आप ऑन करके चार्ज करो या फिर ऑफ करके चार्ज करो। तो ये चीज़ हमें यहाँ पे यहाँ पे नोटिस हो जाती है। लेकिन अब बात करते हैं बाकी चीज़ों की, जैसे कि बूट टाइमिंग, स्टैंड बाय और बाकी सारी चीज़ें। तो फिलहाल मैं इसे कर देता हूँ रीसेट। तो यहाँ पे ऑफ हो चुका है, बस यहाँ पे पावर बटन प्रेस करूँगा, जैसे लाइट अप होता है या वाइब्रेट, यहाँ पे मैं स्टार्ट पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे हो चुका है। तो देखते हैं कि इस बार हमें जो ऑन होने में कितना सेकंड का टाइम लेता है, जो कि पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको यहाँ पे दिखाया था, जो कि हमारा ट्वेंटी वन आसपास का था। तो क्या सिमिलर सेकेंड है या फिर इसमें भी कुछ चेंजिंग हमें देखने को मिलता है, वो कुछ ही सेकेंड में आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे भाई दो सेकंड का मैं कहूँगा कि इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाता है, जो कि हमारे बूट टाइमिंग का है, क्योंकि एक सेकंड तो भाई क्लिक करते करते ही हो गया था। तो यहाँ पे थोड़ा सा इंप्रूवमेंट आया है, जबकि वहाँ पे थोड़ा सा डाउन साइड देखने को मिला। करते इसके है जो हमारा है जो स्क्रीन ऑन टाइमिंग और साथ साथ यहाँ पे स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप के बारे में, ठीक है। तो बैटरी ड्रॉप अभी फर्स्ट डे ही हुआ है कंप्लीट Update करने के बाद टेस्टिंग का। इसे मैं अभी और लॉन्गर यूज करने वाला हूँ, देखता हूँ कि डिफरेंट डिफरेंट डे पे हमें डिफरेंट डिफरेंट Drain देखने को मिलता है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारा जो है एटी परसेंट हमें जो बैटरी देखने को मिल रहा है, और मॉर्निंग में आ जाता है हमारा जो सिक्सटी परसेंट, यानी टू परसेंट का ही बैटरी ड्रॉप हुआ है। और जो स्टैंड बाई टाइमिंग हमारा रहा है वो है नाइन आवर्स फिफ्टी एट, यानी टेन आवर्स के आसपास का। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे काफ़ी अच्छा लगा कि ड्रॉप यहाँ पे नहीं है और सिम कार्ड डला हुआ है जिसमें हमारा इंटरनेट वगैरह है, ठीक है। और यहाँ पे बैटरी हमारा उल्टा लो था, ऐसा नहीं था कि फुल था, क्योंकि कई बार फुल में कम ड्रॉप होता है और लो में थोड़ा ज़्यादा होता है, बट यहाँ पे ये चीज़ इस बार नोटिस नहीं हुआ। लेकिन लॉन्ग यूजेज के बाद देखते हैं। और वहीं पे स्क्रीन ऑन टाइमिंग की बात करें ना, तो इस बार इस ऐप ने भाई धोखा दे दिया कंप्लीट तरीके से, इसने स्क्रीन ऑन टाइमिंग मुझे शो नहीं किया है। लेकिन जिस तरीके से मैंने टेस्टिंग किया उसके हिसाब से यहाँ पे करीब करीब जो टाइमिंग इस बार मुझे लगा है ना वो है साढ़े तीन घंटे का, जो कि लास्ट टाइम वाला Update था जो कि HyperOS 1.0.1 था, उसमें मुझे सिर्फ सिर्फ तीन घंटे का स्क्रीन ऑन टाइमिंग मिलता था मेरे हैवी टेस्टिंग के हिसाब से। आपका भाई तीन घंटा इतना कम ऐसे कैसे?
तो मैं आपको हर बार कहता हूँ कि मैं थोड़ा डिफरेंट तरीके से टेस्टिंग करता हूँ ताकि हर एक अपडेट पे मैं चेक कर पाऊँ उसी टाइप से और आइडिया लगे कि कितना डिफरेंट है और कितना नहीं। तो इस बार मैं यहाँ पे कह सकता हूँ आराम से कि आधे घंटे का एक्स्ट्रा मुझे स्क्रीन ऑन टाइमिंग मिला है पिछले वाले अपडेट के कंपेरिजन में। और आप एक अपना नॉर्मल बेसिक यूज करते हो ना तो उसमें भी आपको करीब करीब एक से डेढ़ घंटे का एक्स्ट्रा स्क्रीन ऑन टाइमिंग मिलने वाला है ये अपडेट करने के बाद। तो जब से ये अपडेट आया है मुझे कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट ही देखने को मिला है, लेकिन देखते हैं कि गेमिंग के टाइम हीटिंग या एक्स्ट्रा बैटरी ड्रॉप या लैग स्टार्ट वगैरह देखने को मिलता है या नहीं, क्योंकि अब मैं यहाँ पे गेमिंग टेस्ट करने वाला हूँ और फुल रिव्यू में इसे मैं कवर करूँगा और मैं भी एक दो बार और बिहाइंड द सीन में चार्ज करूँगा और सारा कुछ कंक्लूजन लेके आऊँगा इसके फुल रिव्यू में। और मैं भी अभी तक ये स्टील अपडेट आपको नहीं मिला होगा क्योंकि बीटा पायलट टेस्टर में रन कर रहा है, तो जैसे ही आएगा मैं आपको वीडियो भी दे दूंगा ताकि आप डिसाइड कर पाओ ये अपडेट आपको करना चाहिए या फिर नहीं। और आप अभी भी करना चाहते हो मैनुअली फोर्सफुली, आपको अगर अपडेट शो नहीं हो रहा है तो, तो मैंने इसके ऊपर भी वीडियो दे दिया है कि आप कैसे जो अपडेट कर सकते हो अगर आपके अपडेटर में ये अपडेट नज़र नहीं आ रहा है तो भी, तो उस वीडियो को आप चेक कर लेना। अदरवाइज फुल एंड फाइनल वीडियो का आप वेट कर लेना ताकि लॉन्ग यूज पे सारी चीज़ें जो हमारे सामने देखने को मिल जाए। ठीक है, तो ये बैटरी चार्जिंग टेस्ट कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.